Good morning children, welcome to my YouTube channel. बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 3.4 का क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट। और क्वेश्चन नंबर वन में हमें बोला था कि जो गिवन इक्वेशंस हैं इनको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करो। तो हमें इक्वेशंस गिवन है three x minus five y minus four equals to zero and nine x equals to two x plus seven. तो देखो अब इक्वेशंस हमें कैसे दिए हैं, अनटाइडी वे में है बच्चों। और अब हमें इनको अरेंज करना पड़ेगा, मतलब इनको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, स्टैंडर्ड फॉर्म में अरेंज करना पड़ेगा। तो हम लिख सकते हैं by arranging the equations in standard form. Standard form बच्चों, स्टैंडर्ड फॉर्म कोई डिफिकल्ट चीज नहीं है जो बोलने से लगता है कि स्टैंडर्ड फॉर्म। बोलने का मतलब ये है कि आपने इक्वेशन को अरेंज करना है। अरेंज मतलब x और y की वैल्यू लेफ्ट, लेफ्ट में रहने देनी है और ये जो कांस्टेंट टर्म है इसको जीरो के उधर राइट साइड में ले जाना है। ओके, तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म है। सो, अब इसका हमें three x minus five y minus four equals to zero दिया है बच्चों। तो अब हम क्या करेंगे, three x minus five y equals to zero है और ये माइनस का फोर राइट साइड में प्लस का हो जाएगा और ये बन जाएगी हमारे पास three x minus five y equals to four. इसको बोलेंगे हम फर्स्ट इक्वेशन। और दूसरी इक्वेशन में एंड, और यहाँ भी देखो क्या बोला है, यहाँ बोला है nine x equals to two y plus seven, मतलब y भी हमारा राइट साइड में है तो उसे हमें लेफ्ट में लाना है और इक्वेशन हो जाएगी nine x minus two y, क्योंकि प्लस की है, लेफ्ट में आकर टू वाई जो है वो माइनस का हो जाएगा और इक्वल्स टू सेवन। तो ये बन गया बच्चों हमारे पास सेकेंड इक्वेशन। अब हम कर सकते हैं फ्रॉम, लिख सकते हैं इक्वेशन वन एंड टू, क्योंकि हमें दोनों इक्वेशन को इकट्ठा लिखना है, अभी चेक करना है इनको। So three x minus five y equals to four, nine x minus two y equals to seven. Okay बच्चों, तो ये है हमारे पास दो इक्वेशंस। अब देखो एलिमिनेट करना है, तो एलिमिनेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, बाय एलिमिनेटिंग लिख सकते हो आप। बाय एलिमिनेटिंग the equations. Okay, eliminate करने के लिए क्या करना पड़ता है बच्चों? इक्वेशंस को इक्वल, किसी एक वेरिएबल को इक्वल करना पड़ता है। तो देखो फर्स्ट वाली इक्वेशन में हमारे पास three x minus five y equals to four है, सेकंड वाली में nine x minus two y equals to seven है। तो अब हम आसानी से एक्स की वैल्यू को इक्वल कर सकते हैं। एक्स की फर्स्ट वाली इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन बन जाएगा और नाइन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन ही रहेगा। तो हम फर्स्ट में फर्स्ट वाली इक्वेशन को मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों थ्री से और सेकंड वाली को वन से। तो हम लिख सकते हैं by multiplying equation one by three and equation two by one we get, क्या मिलेगा हमें लिखते हैं अभी, थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स माइनस थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन वाई और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई करना पड़ता है बच्चों, किसी एक को नहीं, पर्टिकुलर जिसको इक्वल कर रहे हैं उसी को नहीं, पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई करना है। ओके, ये ध्यान रखना है आपने। और नाइन एक्स वन ज़ा टू वाई वन ज़ा एंड सेवन वन ज़ा। ओके, सो एलिमिनेट करने के लिए अब वैल्यू को इक्वल कर दिया। अब इनको हमें ऑपोजिट साइन में लाना पड़ेगा क्योंकि इनके दोनों के साइन और प्लस के हैं, तो इसलिए हमें एक माइनस का चाहिए, तभी ये एलिमिनेट हो सकते हैं। सो प्लस का नाइन माइनस, यहाँ पे माइनस का टू प्लस और ये भी हो गया माइनस। जब एक बच्चों, जब एक वैल्यू की आप साइन चेंज करेंगे तो आपको सबके साइन चेंज करने पड़ेंगे, ये ध्यान देना है। ऐसा नहीं है कि जिसको आप एलिमिनेट कर रहे हो बस उसी डिजिट का साइन चेंज करो औरों का नहीं, नहीं। जब आप साइन चेंज करोगे तो पूरी ही इक्वेशन का साइन चेंज होगा और वो भी नीचे वाली इक्वेशन का, जो डाउन वाली सेकंड वाली इक्वेशन है आपकी। अदरवाइज एक का ही करोगे तो गलत हो जाएगा। ओके, अब माइनस फिफ्टीन ग्रेटर है, प्लस का टू स्मॉलर है, हमारे पास बच जाएगा माइनस थर्टीन वाई। और इधर बच्चों प्लस ट्वेल्व ग्रेटर है, माइनस का सेवन छोटा है, फाइव बच गया। और y equals to five upon minus thirteen, तो मतलब ये हो जाएगा फाइव। बच्चों डिनोमिनेटर में जो माइनस का साइन है वो न्यूमिनेटर में जाएगा, ये बन जाएगा minus five upon thirteen. Okay, ये माइनस की आ गई वैल्यू। अब y की वैल्यू पुट करेंगे फर्स्ट में, on putting y in equation one. Equation one जो आपको एक्चुअल में अभी यहाँ जो हमने अरेंज करके बनाई है उसमें। So three x minus five y equals to four, ये इक्वेशन है हमारे पास। अब इसमें हम y की वैल्यू भरेंगे, three x minus five into, देखो बच्चों y की वैल्यू भी हमारे पास क्या है, माइनस में है, तो हम लिख लेंगे माइनस फाइव अपॉन थर्टीन और equals to four. Okay, so three x और sign minus multiply by minus क्या हो जाएगा, प्लस फाइव फाइव ज़ा twenty five upon thirteen equals to four. अब हम लाइक टर्म्स को अरेंज कर लेंगे, इस वाली टर्म को राइट साइड में अरेंज कर लेंगे। So three x equals to, equals to के बाद देखो क्या है बच्चों, फोर है, फोर अपने प्लेस पे रहेगा और लेफ्ट से जो वैल्यू जाएगी उसको आगे हम लिखेंगे twenty five upon thirteen. Left से प्लस का twenty five upon thirteen, right side में माइनस का हो गया और फोर के नीचे वन लगा लेंगे और वन और थर्टीन का एलसीएम आ जाएगा थर्टीन। सो वन से थर्टीन को डिवाइड करेंगे तो थर्टीन आएगा बच्चों, थर्टीन से फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा फिफ्टी टू, थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू और माइनस थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, थर्टीन से थर्टीन को डिवाइड किया वन आया, वन से ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा twenty five. Okay, now three x equals to fifty two में से फिफ्टी टू में से बच्चों ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे, ओके क्या बचेगा, ट्वेल्व में से फाइव सेवन और यहाँ बच गया फोर, फोर में से टू, तो हमारे पास क्या बचेगा बच्चों, हमारे पास बचेगा ट्वेंटी सेवन अपॉन थर्टीन। फिर x की वैल्यू ट्वेंटी सेवन अपॉन थर्टीन और जो x के साथ थ्री था वो भी आ जाएगा अपॉन में, इंटू थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री नाइन ज़ा। सो x की वैल्यू आ गई नाइन अपॉन थर्टीन, x की वैल्यू नाइन अपॉन थर्टीन और y की वैल्यू क्या आई बच्चों, y की वैल्यू आई माइनस फाइव अपॉन थर्टीन। यही हमें दो वैल्यूज निकालनी थी। सो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया। आ, समझ आ गया बच्चों तो प्रैक्टिस करना और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.